जो फेस पैक मैं आपको बता रही हूँ ना, इसको लगाने के बाद आपके चेहरे पे कितनी भी पुरानी पुरानी झाइयाँ क्यों ना हो वो जाएंगी, चेहरे पे निखार आएगा, चेहरा आपका इंस्टेंट ग्लो करेगा। चेहरे पे कितने भी ज़्यादा काले दागधब्बे क्यों ना हो, काले निशान क्यों ना हो, पिंपल के हों, चाहे एक्ने की प्रॉब्लम हो, वो सारी आपकी दूर हो जाएंगी। चेहरे पे ग्लो आएगा और चेहरे पे इतना ज़्यादा निखार आएगा कि आप खुद हैरान हो जाओगे। इसमें तीन स्टेप हैं, आप तीनों स्टेप फॉलो करना और फुल वीडियो को वॉच करें। चलिए बनाना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयाँ पड़ गई हों या दाग पड़ गए हों, काले निशान पड़ गए हों, चेहरे पे कितनी भी ज़्यादा टैनिंग हो गई हो या किसी भी वजह से कितने भी काले दागधब्बे पड़ गए हों या काली मैल की परत चढ़ गई हो, तो आज का ये जो नुस्खा है ना, जो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, इसको लगाने के बाद आपकी सारी समस्याओं की जितनी भी समस्याएं होंगी आपकी सारी दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक बॉल में दूध ले लिया है और ये जो दूध में है इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटर, आधा टमाटर। टमाटर का जितना भी रस होगा ना आप इसमें निचोड़ लें और अपने चेहरे पे इसको अप्लाई करेंगे। अप्लाई करेंगे कैसे वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको अप्लाई करना है, अपने हाथ में इसको ले लिया है। सबसे पहले तो अपने फेस को वॉश कर लें और उसके बाद इसको अपने फेस पे लगाएं। इस तरह से लगाएं कि आपको अपने चेहरे का मैल उतारना है। जितनी भी ज़्यादा झाइयाँ पड़ गई हों या झुर्रियाँ पड़ गई हों ना, ये सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। तो मैल किस तरह से उतारना है, आपने हल्के हल्के हाथों से इसको रब करना है अपने फेस पे। और जिस तरह से मैं कर रही हूँ ना आपको गोल गोल मतलब राउंड में, इसी तरह से आपको करना है। अच्छी तरह से फोरहेड पे, अपने गालों पे और अपने आईब्रोज़ के पास, आंखों के पास, होंठों के पास, जहाँ पे काली मैल की परत चढ़ी होती है, जितनी भी ज़्यादा टैनिंग होती है, इससे आपकी जो चेहरा होगा एकदम से निखर जाएगा। चेहरे पे कितनी भी ज़्यादा टैनिंग क्यों नहीं हो गई हो, वो सारी की सारी जो है वो साफ़ हो जाएगी। दूध क्या करता है कि हमारे चेहरे की रंगत को निखारता है और चेहरे पे ग्लो लाता है। तो जैसे मैं आपको बता रही हूँ ना, इसी तरह से आपने आंखों के पास जो है वो बहुत ही अच्छे से करना है, नीचे से ऊपर की तरफ। सो मतलब अपने उंगलियों को प्रेस करके आपने ऊपर को करना है। जिस तरह से झुर्रियाँ होती हैं ना, होंठों के पास पड़ जाती हैं, उसी तरह से माथे के पास भी बहुत ज़्यादा कई बार झुर्रियाँ हो जाती हैं। तो एजिंग की प्रॉब्लम, बुढ़ापा हमें जो है वो उम्र से पहले नज़र आने लगता है। तो ये जो दूध का जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ ना, इसी तरह से आपने अगर इसको अप्लाई किया ना, तो आपकी जो एजिंग की प्रॉब्लम होगी वो आपकी दूर होगी। निखार तो आपके चेहरे पे आएगा ही आएगा। चेहरे की जितनी भी ज़्यादा काली मैल होगी, चढ़ गई हो, वो सारी की सारी आपकी साफ़ हो जाएगी। आंखों के पास आपको इस तरीके से करना है जैसे मैं बता रही हूँ, गोल गोल मतलब अच्छे तरीके से करना है। यहाँ पे भी जैसे काले घेरे पड़ जाते हैं ना आंखों के पास, बहुत ही ज़्यादा बहुत गंदे से लगते हैं घेरे, मतलब कई बार तो किसी भी वजह से पड़ सकते हैं, हमारे खान पान की वजह से पड़ सकते हैं, नींद पूरी नहीं होती है उस वजह से पड़ सकते हैं, या फिर हमें कोई टेंशन मतलब होती है उस वजह से भी हमें काले घेरे जो हैं वो हमारी स्किन पे, हमारी आंखों के पास नज़र आते हैं। तो आ, सबसे पहले तो अपनी स्किन की केयर तो करें ही करें, साथ में अपने खाने पीने का भी ध्यान रखें, अपनी डाइट को सही तरीके से लें, पानी का खूब ज़्यादा जो है वो इंटेक लें और आपके चेहरे की जितनी भी ज़्यादा झाइयाँ होंगी वो दूर हो जाएंगी। टमाटर को उसके बाद आपने अपने चेहरे पे रब करना है, मतलब जैसे ही आपने दूध का जो मैंने बताया आपको मास्क इस तरह से लगाना है, उसके बाद आपने टमाटर को अपने चेहरे पे अप्लाई करना है। टमाटर में विटामिन सी होता है जो कि हमारे चेहरे पे जो है वो निखार लाता है और दाग धब्बों को दूर करता है। टमाटर और दूध का जो मतलब मिक्स हम पैक लगा के लगाएंगे ना, तो उससे हमारे चेहरे पे निखार आएगा, चेहरा ग्लो बनेगा, ग्लो चेहरे पे ग्लो आएगा। तो इसी तरीके से आपको टमाटर से भी अपने फेस पे जो है वो फेशियल करना है, मतलब मसाज करनी है। तो इसी तरह से आंखों के पास भी और पूरे चेहरे पे आप इसको लगाएं। उसके बाद क्या करना है, जिस दूध में हमने टमाटर मतलब डाला था ना, उसी में हमने जो है वो बेसन डालना है। तो बेसन इतना डालना है कि जितने बंदों के लिए आप लगा रहे हो, जैसे दो के लिए लगा रहे हो तो दो चम्मच बड़े वाले वो आपको डाल, मैं यहाँ पे दो बंदों के लिए लगा रही थी, मतलब मेरी बेटी भी आई थी, मैंने उसको भी ये अप्लाई किया क्योंकि वो भी सफ़र करके आई थी, तो चेहरे पे टैनिंग पड़ गई थी, तो मैंने उसके चेहरे पे इसको अप्लाई करना था। तो इसी तरीके से अगर आपने एक, एक ही लगा रहे हैं तो आप एक चम्मच ही डालें इसमें बड़े वाला। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पे पतला हो गया है थोड़ा सा, तो इसमें थोड़ा और डालें, मतलब इसको थिक सा बनाना है ताकि आपके चेहरे पे वो लग जाए, गिरे ना नीचे। तो ना गाढ़ा होना चाहिए ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। चलो इसको अप्लाई करते हैं अपने फेस पे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है ना, देखो मैं इतनी मेहनत करती हूँ आपके लिए, इतने अच्छे अच्छे gharelunuskhe लाती हूँ, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि लाइक आपका एक आता है और मैं मोटिवेशन मेरे को इतनी मिलती है ना आपके लाइक से कि मैं और ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट होती हूँ। तो तभी तो मैं इतने अच्छे अच्छे gharelunuskhe लाती हूँ और आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये जो बेसन है ना, बेसन से हमारे चेहरे पे निखार आएगा और स्किन हमारी टाइट होगी। एजिंग की प्रॉब्लम भी हमारी दूर होती है, बुढ़ापा उम्र से पहले नज़र आता है, तो बेसन जो है वो इसकी समस्या को दूर करता है, एजिंग की समस्या को। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो मतलब ख़त्म हो गया हो या नहीं भी हो, तो आप इसमें गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं जिसकी हम रोटियां बनाते हैं, तो उससे भी आपके चेहरे पे उतना ही निखार आएगा जितना कि बेसन से आता है। तो इसी तरह से आपने जो है उसको लगाना है और 10 से 15 मिनट सूखने देना है। तो चलिए मैं 10 से 15 मिनट के बाद मिलती हूँ आपको। यहाँ पे ये देखिए, आप मेरे चेहरे का ग्लो देख सकते हैं, कितना ग्लो मेरे चेहरे पे आया है और आप देख सकते हैं, ये चमक देख सकते हैं। तो ऐसा ही निखार आपके चेहरे पे आने वाला है अगर आप इसी तरह से जो मैंने आपको बताया वैसे ही आपने अगर ये ट्रीटमेंट फॉलो किया ना और इसी तरह से फेस पैक लगाया तो आपका चेहरे पे इतना ग्लो आएगा ना कि आप हैरान हो जाओगे। और आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी अगर आप इस ट्रीटमेंट को ना रेगुलर करेंगे ना, जैसे हफ्ते में 3-4 बार कर लिए, तो आपके चेहरे की जितनी भी ज़्यादा झाइयाँ झुर्रियों की प्रॉब्लम होगी या झाइयों की या एक्ने की प्रॉब्लम है या टैनिंग की प्रॉब्लम है, वो सारी की सारी दूर हो जाएगी और स्किन आपकी इतनी निखर जाएगी ना कि आपको दोबारा ये दिक्कत होगी ही नहीं। तो दोस्तों यही पे मैं वीडियो का एंड भी करती हूँ। I hope आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना।
मैं मोनिका दोबारा मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे जी।